Hello everyone, this is Anita and welcome back to my channel the knowledge ocean. आज की वीडियो में हम बात करेंगे विश्व कप की शुरुआत से लेके अब तक की सभी विश्व कप विजेता टीम्स के बारे में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। 1975 जब आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप की शुरुआत हुई, तब first cricket world cup final match खेला गया था वेस्ट इंडीज और ऑस्ट्रेलिया के बीच, और इस वर्ल्ड कप की होस्टिंग की थी इंग्लैंड ने। इस मैच में ऑस्ट्रेलिया को 17 रन से हराकर वेस्ट इंडीज वर्ल्ड चैंपियन बनी। उस समय वेस्ट इंडीज के कप्तान क्लाइव लॉयड थे। सेकेंड वर्ल्ड कप 1979 में खेला गया, जिसकी होस्टिंग इंग्लैंड ने की और इसका फाइनल मैच वेस्ट इंडीज और इंग्लैंड के बीच खेला गया। वेस्ट इंडीज ने इस मैच में इंग्लैंड को 92 रन से हराया और विश्व विजेता बनी। इस समय भी वेस्ट इंडीज के कप्तान क्लाइव लॉयड थे। 1983 का वर्ल्ड कप लगातार तीसरा वर्ल्ड कप था, जिसकी होस्टिंग इंग्लैंड ने की और इसका फाइनल मैच इंडिया और वेस्ट इंडीज के बीच खेला गया। वेस्ट इंडीज लगातार तीसरी बार फाइनल में पहुँची, जहाँ उसका मुकाबला इंडिया से था, जिसे वर्ल्ड कप की शुरुआत तक बहुत कमजोर टीम माना जाता था। लेकिन इंडियन टीम ने वर्ल्ड कप में अच्छा प्रदर्शन किया और फाइनल मैच में शानदार प्रदर्शन करते हुए वेस्ट इंडीज को 43 रन से हराकर विश्व विजेता बनी। इस समय भारतीय टीम के कप्तान कपिल देव थे। 1987 में first time cricket world cup England से बाहर खेला गया, जिसकी मेजबानी भारत और पाकिस्तान ने मिलकर की और इसका फाइनल ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के बीच खेला गया, जिसे ऑस्ट्रेलिया ने सेवन रन से जीता। इस समय ऑस्ट्रेलियन टीम के कैप्टन एलन बॉर्डर थे। 1992 क्रिकेट वर्ल्ड कप की मेजबानी ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड ने मिलकर की, जिसका फाइनल पाकिस्तान और इंग्लैंड के बीच खेला गया। इसका फाइनल मैच पाकिस्तान ने 22 रन से जीता और विश्व विजेता बनी। इस समय पाकिस्तानी टीम के कैप्टन इमरान खान थे। 1996 क्रिकेट वर्ल्ड कप की होस्टिंग एक बार फिर भारत और पाकिस्तान ने मिलकर की, जिसका फाइनल मैच श्रीलंका और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेला गया, जिसे श्रीलंका ने सेवन विकेट से जीता और वर्ल्ड चैंपियन बनी। इस समय श्रीलंकन टीम के कैप्टन अर्जुना रानातुंगा थे। 1999 क्रिकेट वर्ल्ड कप की होस्टिंग इंग्लैंड ने की, जिसका फाइनल ऑस्ट्रेलिया और पाकिस्तान के बीच खेला गया, जिसे ऑस्ट्रेलिया ने एट विकेट से जीता और इस समय ऑस्ट्रेलियन टीम के कैप्टन स्टीव वॉ थे। 2003 क्रिकेट वर्ल्ड कप की होस्टिंग साउथ अफ्रीका ने की और इसका फाइनल ऑस्ट्रेलिया और इंडिया के बीच किया गया, जिसे ऑस्ट्रेलिया ने 125 रन से जीता। इस समय ऑस्ट्रेलियन टीम के कैप्टन रिकी पॉन्टिंग थे। अगला क्रिकेट वर्ल्ड कप हुआ 2007 में, जिसकी होस्टिंग वेस्ट इंडीज द्वारा की गई और इसका फाइनल ऑस्ट्रेलिया और श्रीलंका के बीच खेला गया, जिसे ऑस्ट्रेलिया ने 53 रन से जीता और लगातार तीसरी बार विश्व विजेता बनी। इस समय भी ऑस्ट्रेलियन टीम के कैप्टन रिकी पॉन्टिंग थे। वर्ल्ड कप 2011 की मेजबानी इंडिया और बांग्लादेश के द्वारा मिलकर की गई। इसका फाइनल इंडिया और श्रीलंका के बीच खेला गया। भारत ने इस फाइनल मैच में श्रीलंका को छह विकेट से हराया और विश्व विजेता बनी। इस विश्व कप के बाद सचिन तेंदुलकर ने वनडे क्रिकेट से संन्यास ले लिया। इस समय इंडियन टीम के कैप्टन महेंद्र सिंह धोनी थे।
2015 क्रिकेट वर्ल्ड कप की होस्टिंग ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड ने की। इसका फाइनल ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के बीच खेला गया। फाइनल मैच में दोनों मेजबान देश आमने सामने थे। यह फाइनल मैच ऑस्ट्रेलिया ने सेवन विकेट से जीता और वर्ल्ड चैंपियन बनी। इस समय ऑस्ट्रेलियन टीम के कैप्टन माइकल क्लार्क थे। 2019 क्रिकेट वर्ल्ड कप की मेजबानी इंग्लैंड और वेल्स ने मिलकर की और इसका फाइनल मैच इंग्लैंड और न्यूजीलैंड के बीच खेला गया। सुपर ओवर के द्वारा ये मैच जीतकर इंग्लैंड वर्ल्ड चैंपियन बनी और इस समय इंग्लैंड टीम के कैप्टन एयन मॉर्गन थे। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.